Has no patience.
Hi beautiful people, I hope कि आप सब बहुत अच्छे हैं, बहुत खुश हैं एंड हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे germany में एजुकेशन के बारे में एंड germany को आज के टाइम में दुनिया की ग्रेटेस्ट कंट्रीज़ में गिना जाता है। germany का जो एजुकेशन सिस्टम है दुनिया में उसको वर्ल्ड क्लास माना जाता है एंड यही एक बहुत बड़ा रीज़न है कि जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं वो germany में अपनी पढ़ाई करने आना चाहते हैं because they all want to get the world class education and साथ में वो सेटल भी होना चाहते हैं because एक बार जो भी germany में आता है उसके बाद उसका कहीं पर भी जाने का मन नहीं करता। Everybody wants to settle down in Germany because Germany is absolutely a perfect country to live, to work and to have great life. So ये बहुत बड़ा रीज़न है। एंड अगर हमारे जितने भी इंडिया के स्टूडेंट्स हैं, इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं, अगर आपका भी सपना है germany में पढ़ाई करने का, तो germany आज के टाइम में इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को, इंडियन स्टूडेंट्स को tuition fees free education offer कर रही है, यानी कि कम्प्लीटली फ्री एजुकेशन ऑफर कर रही है। एंड ये बिल्कुल ही सच बात है। एंड जो फ्री एजुकेशन की मैं बात कर रहा हूँ उसको हम बोलते हैं germany में Ausbildung एजुकेशन। तो अगर आप भी चाहते हो कि germany में आए, वर्ल्ड क्लास एजुकेशन आपको मिले एंड आपको भी फ्री एजुकेशन मिले, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखना because मैं आपको सब कुछ एक्सप्लेन करूँगा कि कैसे पॉसिबल है कि आपको germany में फ्री एजुकेशन मिल सकती है। मैं साथ में आपको बताऊंगा कि बेनिफिट्स आपको क्या मिलते हैं germany में स्टडी करने के एंड साथ में रिक्वायरमेंट्स क्या है। एंड इवन मैं आपको बताऊंगा कि किस किस फील्ड में आप ये फ्री एजुकेशन पा सकते हैं, ताकि आपको इस वीडियो में आज पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाए एंड उसके बाद आप भी इजीली germany में आकर अपनी स्टडी कर सकते हैं। एंड आपको कोई दिक्कत आती तो आप हमें भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं because हम भी germany में Ausbildung एजुकेशन में एडमिशन कराते हैं, आपको जॉब दिलाते हैं, आपको वीज़ा दिलाते हैं, आपको अकोमोडेशन दिलाते हैं। सो पूरे प्रोसेस में हम आपकी पूरी मदद करते हैं ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप हमारी टीम को भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई सवाल होता है तो आप हमारा Instagram का अकाउंट ऑनलाइन फॉलो कर सकते हैं। जस्ट आप हमें फॉलो कीजिए, हमसे सवाल पूछिए, हम आपको रिप्लाई करेंगे ताकि आपकी टाइम पर हेल्प की जा सके। एंड साथ में अगर आप पहली बार हमारा चैनल देख रहे हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लेना because हम डेली कुछ ना कुछ नई वीडियोस बनाते रहते हैं, तो ताकि उससे आपको, आपको काफ़ी हेल्प होगी। So now without wasting further time, let's get started. So now video के स्टार्टिंग में ही मैं आपको अच्छे से बता देता हूँ कि अगर आप अपनी Ausbildung की एजुकेशन germany से करते हो तो उसका क्या बेनिफिट आपको मिलता है। तो जो सबसे बड़ा बेनिफिट आपको मिलता है वो होता है फ्री एजुकेशन, यानी कि germany के अंदर आप Ausbildung की एजुकेशन कम्प्लीटली फ्री कर सकते हो एंड उसके लिए आपको कोई भी ट्यूशन फीस पर पैसा खर्च नहीं करना पड़ता because Germany ये एजुकेशन फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ऑफर करती है। एंड आपको ये ध्यान रखना होगा कि दुनिया की किसी भी और कंट्री में अगर आप जाओगे तो वहाँ पर आपको एजुकेशन पाने के लिए ट्यूशन फीस देनी पड़ती है, चाहे वो कम हो या ज़्यादा हो, but you have to pay the tuition fees. But इस मामले में germany एक एक्सेप्शनल कंट्री है, germany में ट्यूशन फीस आपको नहीं देनी पड़ती। तो आप उस इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी अच्छी germany कंट्री है कि वो अपने नागरिकों के साथ साथ इंटरनेशनल स्टूडेंट्स का भी ख्याल रखती है, उनसे भी ट्यूशन फीस चार्ज नहीं करती। तो ये पहला बिग बेनिफिट मैं आपको बता रहा हूँ, इसका आपको ध्यान रखना है। एंड now अब बात करते हैं दूसरे बिग एडवांटेज की जो आपको मिलता है। तो जर्मन सरकार का ये मानना है कि अगर कोई भी इंटरनेशनल स्टूडेंट germany में आता है तो जर्मन की सरकार उसको स्टाइपेंड स्कॉलरशिप भी देती है, ताकि जो भी बच्चा आएगा तो उसको अपने अपना खुद का ख्याल रखने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। Because जब भी आप आओगे germany में पढ़ाई करने के लिए तो आपको अपना हाउस रेंट भी देना पड़ेगा, फूड का भी खर्चा होगा, ट्रांसपोर्ट होगा, हेल्थ इंश्योरेंस होगा। तो germany क्या करती है, germany आपको Ausbildung करने के लिए एक स्टाइपेंड का अमाउंट भी देती है, जिसको आप स्कॉलरशिप भी बोल सकते हो। एंड ये अमाउंट होता है 800 से लेके 1300 यूरो के बीच में, बट ये डिपेंड करता है कि कौन सा Ausbildung का प्रोफेशन आप कर रहे हो। तो कहने का मतलब ये है कि आपको एक तो फ्री एजुकेशन मिलेगी एंड साथ में आपको हर महीने स्टाइपेंड मिलेगा। तो I think ये दो बहुत मेजर बेनिफिट्स है जो आपको मिलेंगे अगर आप Ausbildung की स्टडी करेंगे, तो इन बेनिफिट्स का आपको ध्यान रखना है। एंड now अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको Ausbildung करनी है तो उसकी रिक्वायरमेंट क्या होती है, ताकि आप सब उसके लिए अप्लाई कर सकें। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि उसके लिए जो रिक्वायरमेंट होती है वो पहली रिक्वायरमेंट होती है कि इंडिया के अंदर आपने अपनी ट्वेल्थ क्लास पास कर लेनी चाहिए। आपको अगर आपने ट्वेल्थ पास कर लिए एंड प्लस आपके सिक्सटी परसेंटेज मार्क्स हैं तो ये बहुत अच्छी बात होती है। इससे आपका एडमिशन का जो पहला क्राइटेरिया है वो फुलफिल हो जाता है। दूसरा क्राइटेरिया ये होता है कि आपके पास कोई भी सब्जेक्ट हो सकते हैं, फॉर एग्जांपल आर्ट्स भी हो सकता है, कॉमर्स भी हो सकता है, साइंस भी हो सकता है। तो सारे के सारे जो स्ट्रीम्स हैं वो सारे के सारे एलिजिबल हैं, सब लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो ये दूसरी दूसरा रिक्वायरमेंट है जो आप मीट करोगे। एंड जो तीसरी चीज़ ये होती है जो आपको ध्यान रखनी है कि अगर आपने इंडिया में ऑलरेडी अपनी ट्वेल्थ पास कर ली एंड बैचलर भी कर चुके हो, बट स्टिल अगर आपको करना है तो आप भी इस कोर्स को कर सकते हो, तो आपके लिए भी कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। तो आप बैचलर स्टूडेंट्स भी इस Ausbildung प्रोग्राम को कर सकते हैं। इसके बाद जो मेजर रिक्वायरमेंट होती है वो होती है जर्मन लैंग्वेज। जर्मन लैंग्वेज में ये कम्प्लीटली प्रोग्राम होता है because free education है, तो germany चाहते हैं कि उनकी लैंग्वेज को प्रमोट किया जाए। तो इन प्रोग्राम्स के लिए किसी कोर्स के लिए बी वन की ज़रूरत होती है, किसी के लिए बी टू के लिए ज़रूरत होती है, तो जर्मन लैंग्वेज भी कंपलसरी है। तो हम इंडिया के अंदर जर्मन लैंग्वेज सिखाते हैं and we want to make sure कि भाई आपको जल्दी से जर्मन आ जाए, आप एक्सपर्ट बन जाए ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो जर्मन लैंग्वेज बहुत आसान होती है, जस्ट आप स्टार्ट करते हो उसके बाद आपको बहुत ज़्यादा आसान लगने लग जाती है। तो मेन जो रिक्वायरमेंट्स थी जो मैंने आपको बताई, ये सारी रिक्वायरमेंट्स हैं जो आपको ध्यान रखनी है, so keep in mind. And now अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको फ्री एजुकेशन चाहिए, Ausbildung करनी है germany से, तो किस किस प्रोफेशन में आप ये कर सकते हो जिसमें अभी कह सकते हो कि बहुत ज़्यादा डिमांड है। तो जो सबसे पहला जो प्रोफेशन है Ausbildung के लिए वो है नर्सिंग का। अगर आप नर्सिंग करना चाहते हो तो बहुत अच्छी बात है। सेकंड आप मान सकते हो होटल का, होटल एंड रेस्टोरेंट, इसमें भी Ausbildung की जाती है। तो अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो तो इसमें भी आप कर सकते हो। इसके साथ साथ मैकेट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग जो होती है उसके अंदर भी इसमें Ausbildung की जाती है। तो अगर आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो, अगर आप चाहते हो कि मैकेट्रॉनिक्स में आप अपनी Ausbildung कीजिए करना चाहते हो तो आप भी कर सकते हो।
इसके अलावा जो नेक्स्ट फील्ड है वो होती है आईटी की, कंप्यूटर की। अगर आप कंप्यूटर से रिलेटेड प्रोग्राम करना चाहते हो तो भी आप Ausbildung में एनरोल कर सकते हो। इसके साथ साथ कुकिंग होती है, कुक जिसको किसी को अगर कुक बनना है, कुकिंग करनी है तो उसके लिए भी Ausbildung की जाती है। तो मोर और लेस आज के टाइम में ये मेन प्रोफेशन है जिसमें आज के टाइम में Ausbildung ऑफर की जाती है। तो इन सारे प्रोग्राम्स का आपको ध्यान रखना है। एंड now अब बात करते हैं वीज़ा के बारे में। तो अगर आपको Ausbildung करनी होती है तो ऑब्वियस सी बात है जब आपका एडमिशन होता है तो उसके बाद वीज़ा का प्रोसेस स्टार्ट होता है। तो इंडिया के अंदर हम आपकी पूरी मदद करते हैं आपको वीज़ा दिलाने में, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। तो या वीज़ा के पार्ट में भी हम आपकी पूरी मदद कर सकते हैं, तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। एंड now next point जो बहुत ज़रूरी है वो होता है Blocked Account. नॉर्मली germany के अंदर आप अगर आपको स्टडी करनी है तो उसमें Blocked Account का एक रूल है जिसमें आपको 11,000 ऑलमोस्ट मनी डिपॉजिट करनी होती है। बट इस Ausbildung प्रोग्राम में ये अच्छी बात है कि आपको Blocked Account खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट होता है। तो इससे आपके बहुत ज़्यादा पैसे बच जाते हैं, तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। सो नाउ आई होप कि मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया सब कुछ इस फ्री एजुकेशन के बारे में, Ausbildung के बारे में। So now don't waste time, just apply कीजिए। आप हमारी टीम को भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं बिकॉज हम भी बहुत एक्सपर्ट हैं, हम भी आपकी पूरी मदद करेंगे आपका एडमिशन कराने के लिए, आपको जॉब दिलाने के लिए, आपको वीज़ा दिलाने के लिए, आपको अकोमोडेशन दिलाने के लिए। सो थ्रू आउट द प्रोसेस हम आपकी पूरी मदद करेंगे। तो इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। एंड अगर आपको कोई सवाल पूछना है तो आप हमारा Instagram का अकाउंट ऑनलाइन देख सकते हैं, जस्ट आप हमें फॉलो कीजिए, हमसे सवाल पूछिए, हम आपको रिप्लाई करेंगे ताकि आपकी हेल्प की जा सके। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करना, शेयर करना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको डेली Ausbildung की, फ्री एजुकेशन की, Jobs की वीडियोस देखने को मिलती रहे। So thank you so much, आपके कीमती टाइम का best of luck and please हमेशा अपना ध्यान रखिए।